नमस्ते, मैं alka thakur हूँ और आप सभी का Alka Medical Classes में स्वागत है। आप हमेशा ये देखते होंगे कि हर घर में शराब का तो बस यूं ही चलन है। पार्टी हुआ तो आपको शराब पीना है, आपने थोड़ा सा कुछ अचीव कर लिया, अच्छे मार्क्स आ जाए अच्छा तो आपको शराब पीना है, घर में कुछ न्यू सामान आ जाए तो आपको शराब पीना है, अब सावन का महीना ख़त्म हो गया है तो आपको शराब पीना है, क्योंकि उस एक महीने में आपने शायद कंट्रोल करके रखा हो और बहुत सारे लोग तो उस महीने में भी पीते हैं। तो ये जो शराब का जो चलन है वो हर चीज़ पे है और ऐसा भी नहीं कि बूढ़े लोग या फिर जिनकी उम्र 28, 29 है, 25 के पार है वो पीते हैं। वो पीते हैं जो कि कोचिंग में पढ़ते हैं, वो पीते हैं जो कि अभी तक लाइफ में कुछ भी नहीं कर पाए हैं, वो पीते हैं। गर्लफ्रेंड से जब मिलने जाना हो या फिर मिल के जब आ गई हो या फिर जब आपका प्रपोजल एक्सेप्ट हो गया हो तो आपको पार्टी करनी है, सिगरेट की पार्टी करनी है, शराब की पार्टी करनी है। गांजा बहुत ज़्यादा पीने का चलन है क्योंकि आप तो शंकर जी के भक्त हो। इससे क्या हो रहा है, इससे आप छोटी छोटी बातों में बस पीने का, नशा करने का बस बहाना है, ये सब बहाना आप ढूंढ लेते हो और फिर आप पी लेते हो। लेकिन आदमी को पता है कि ये चीज़ें उनके लिए बिल्कुल भी अच्छी नहीं है, उनके फ्यूचर के लिए, उनके परिवार के लिए बिल्कुल भी अच्छी नहीं है, तब भी क्यों पीते हो? क्योंकि इससे एक अलग तरह की खुशी मिलती है और इसी खुशी को पाने के लिए, इसी खुशी को दो दिन की ज़िंदगी को आप जीने के लिए, जैसे बोलते हैं चार दिन की ज़िंदगी है जिसमें दो दिन आपका बीत चुका है, इतने साल आपके बीत गए हैं, लेकिन तब भी आपकी ज़िंदगी चार साल ही बची हुई है या फिर चार दिन ही बची हुई है जिसको आपको खूब पीना है। इसमें क्या हो रहा है, इसमें जो युवा लोग हैं वो तो ऑलरेडी इसके इस गड्ढे में गिरे ही हुए हैं, इसके अलावा जो लड़कियां हैं वो भी आजकल नशे करती है। तो आज का हमारा टॉपिक यही है drug addiction. तो जो नशे की लत है वो क्यों हो जाता है, सबसे पहले हम इसको समझेंगे। अब क्यों हो जाता है भाई drug addiction, यहाँ पे लिखना है एडिक्शन क्यों हो जाता है। अगर आप बहुत स्ट्रेस फील करते हो तो आपको लगता है कि यही एक रास्ता है जिससे मुझे खुशी मिलेगी। अगर आपको कम मार्क्स आते हैं, अगर आप लो कॉन्फिडेंट फील करते हो, आपके पास आत्मविश्वास नहीं है या फिर आप बिल्कुल ही डरे हुए हो, तो आपको ये चीज़ें अच्छी लगती है। या फिर हो सकता है कि किसी के साथ बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो, बहुत मेंटली वो सफ़र कर रहा हो, तो फिर वो नशे की तरफ बढ़ने लगता है, क्योंकि उस टाइम में उसको कुछ ही समय के लिए ही सही, लेकिन कुछ समय के लिए ही सही, लेकिन तब भी उसको तब भी उसको बहुत खुशी मिलती है, इसीलिए लोग पीते हैं। अब एक आंकड़े के अनुसार जो भारतीय लोग हैं, जो सेवन पॉइंट सात पॉइंट एक तीन सात दशमलव एक तीन करोड़ जो भारतीय हैं, उसमें से पाँच दशमलव एक सात करोड़ भारतीय जो है वो शराब पीते हैं, वो शराब पीने की लत से पूरी तरह से ग्रसित है। इसके अलावा बहत्तर लाख लोग भांग पीते हैं, भांग का सेवन करते हैं। साठ लाख लोग अफीम और चरस की लत है उनको, वो वो लेते ही हैं, ठीक है। 11 लाख लोग नशीली गोलियां लेते हैं और इंजेक्शन लेते हैं क्योंकि उनको लत है। लत मतलब उसके बिना नहीं रह सकते हैं। तो इतने लोग हैं जो कि शराब के बिना नहीं रह सकते हैं। बहत्तर लाख है जो कि भांग के बिना नहीं रह सकते हैं। साठ लाख है जो कि अफीम और चरस के बिना नहीं रह सकते हैं। और ग्यारह लाख है जो कि नशीली पदार्थ और गोलियों या फिर इंजेक्शन के बिना नहीं रह सकते हैं, जिसमें से सत्तर हज़ार ऐसे हैं, सत्तर हज़ार ऐसे लोग हैं जो कि बहुत ही खतरनाक वाले इंजेक्शन लेते हैं, बहुत ही खतरनाक वाला नशा करते हैं, जिसमें उनको क्या होता है, परम सुख मिलता है। परम सुख के लिए ये सभी चीज़ें करते हैं। तो नशे की लत बहुत तरीके से होती है। आपका फैमिली अच्छा नहीं है, हो सकता है कि आप बहुत डिप्रेशन में हो, हो सकता है कि किसी ने आपको बहका दिया हो, हो सकता है कि आपको अभी सफलता नहीं मिली हो बहुत मेहनत के बाद भी, लेकिन तब भी हम इंसान हैं और इंसान को हार नहीं मानना चाहिए। लेकिन बहुत सारे लोग, बहुत सारे लोग अंधकार में चले जाते हैं और जिसकी वजह से वो नशे की लत में फंस जाते हैं। चाहते हैं कि मैं ये छोड़ दूँ, लेकिन वो छोड़ नहीं पाते हैं क्योंकि बॉडी को उनकी हैबिट हो चुकी है, बॉडी को उनका लत लग चुका है। अब लत में शराब, गांजा, जो नशीली गोलियां वो तो लेते ही हैं, साथ ही एक दवाई आती है जिसका नाम है ओपोइड्स। क्या आती है? ओपोइड्स, ओपियोइड्स। ये जो दवाई है ये क्या करती है, ये सूजन को कम करती है। तो इस दवाई के कारण भी आपको लत लग सकता है। और जब भी आपको कोई दवाई का लत लगता है तो आप उसका डोज जो है वो ज़्यादा लेने लगते हो। मतलब डॉक्टर ने बोला है कि एक बार खाना है एक दिन में, आपको मन करेगा कि नहीं, क्या मैं दो बार खा लूँ, क्या मैं तीन बार खा लूँ, क्योंकि आपको उससे खुशी मिलती है, बॉडी को वो चाहिए। अब जितना कम डोज डॉक्टर ने बोला था आप तो उससे ज़्यादा सेवन कर रहे हो, ज़्यादा खा रहे हो, तो क्या होगा, कम डोज से आपका बॉडी ही सुनेगा नहीं। अब आपका बॉडी मान ही नहीं रहा है कि आपको अगर प्रॉब्लम है तो वो दवाई जो है वो कम डोज में ले, तो फिर आप उसके डोज को बढ़ा दोगे। जब आप डोज को बढ़ाओगे तो फिर आपका बॉडी वहाँ तक आ जाएगा। मतलब क्या है, बॉडी को अब और चाहिए और उसकी लत लग गई तो आपको और डोज बढ़ाने पड़ेंगे। इससे क्या होगा, बहुत सारे मेडिसिन लेने की वजह से आपका किडनी, आपका लीवर, आपका फेफड़ा, सभी चीज़ें खराब हो जाती है। तो दवाई कोई भी अच्छी नहीं होती है, हद से ज़्यादा कोई भी चीज़ अच्छी नहीं होती है, हद से ज़्यादा प्यार भी अच्छी नहीं होती है, नफरत भी अच्छी नहीं होती है, और आपका फेलियर भी आपको हद से ज़्यादा आपको डिप्रेस नहीं कर सकता है, क्योंकि सब चीज़ का एक लिमिट होता है। आपको डिप्रेशन से खुद उभरना है, आप खुद चाहोगे तभी आप तो कर पाओगे, ये चीज़ आपको समझनी है। अब दूसरा क्या है, दूसरा जो है बोलते हैं हम भांग, मेरिजुआना, ठीक है, मेरिजुआना, इसकी लत बहुत ज़्यादा लोगों को है। क्यों? क्योंकि शंकर जी भांग पीते थे, इसीलिए मैं पी रहा हूँ, मैं उनका भक्त हूँ। लेकिन शंकर जी के पास बहुत सारी शक्तियाँ थी, बहुत अच्छे अच्छे वो काम करते थे, वो तो करना नहीं है, बस एक चीज़ को पकड़ करके आपको बहाना चाहिए। अब भगवान का बहाना हो या फिर किसी घर में प्रॉब्लम हो उसका बहाना हो, या फिर आपके साथ कुछ घटना हो गई है, आपका दोस्त को कुछ हो गया हो, तो उस टाइम में भी लोग बोलते हैं कि मेरे दोस्त को ये हो गया और दारू पीने लगते हैं। ब्रेकअप हो जाता है तो दारू पीते हैं, ब्रेकअप हो जाता है तो आप नशे की लत में एकदम धुंध रहते हो और अपने लाइफ को, अपने फ्यूचर को पूरी तरह से ख़त्म कर सकते हो।
अब आपको ख़त्म नहीं करना है, आपको सोचना है कि आपका लाइफ है और ये लाइफ आपके ही हाथ में है, क्योंकि आपके लाइफ की किसी को यहाँ पे फ़िक्र नहीं है सिर्फ आपके अलावा। तो यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें हैं। इसके अलावा स्टेसी भी होती है जिसमें क्या होता है, ये एक ऐसी लत है जिसमें आपको बहुत अच्छा फील होता है। तो जब आप ये वाली जब मेडिसिन लेते हो तो उसमें आपको बहुत ही अच्छा, बहुत खुशी महसूस होती है, जिसके कारण लत लग जाती है। अब लत से बचे कैसे, लत से कैसे बच सकते हैं? आपको चाहिए काउंसलिंग। इसका मतलब होता है कि वहाँ पे ऐसे लोग होते हैं जो अपनी अपनी कहानी बताते हैं और वहाँ पे एक ऐसा टीचर होता है या फिर साइकाइट्रिस्ट होती है जो कि आपको पूरी तरह से मोटिवेट करती है कि नहीं, आपको ये नहीं करना है। आपका मन करेगा कि हम ये चीज़ खा लें, हम ये नशे की लत छोड़ दें, लेकिन आप नहीं छोड़ पाते क्योंकि आपका मन जो है वो आपके वश में नहीं है, आपका बॉडी आपके वश में नहीं है। जब भी किसी चीज़ की लत लगती है तो आपको फिर तकलीफ़ होती है उस चीज़ को छोड़ने में, चाहे वो प्यार का नशा हो या चाहे वो दवाई का नशा हो, चाहे वो किसी चीज़ का नशा हो। नशा हर किसी चीज़ का होता है, लेकिन जो पढ़ाई का नशा होता है वो सबसे ऊपर होता है। और जब आपको पढ़ाई का नशा लग गया तो उस नशे के सामने सभी नशा जो है वो बिल्कुल फीका होता है। तो पढ़ाई का नशा आपको लगाना है, आपको ये दारू, भांग, सिगरेट, ये गांजा, ये सभी नहीं फूकना है, क्योंकि ये जो है ये आपकी ज़िंदगी को तबाह कर देगा और जो पढ़ाई है वो आपकी जीवन को पूरी तरह से बदल देता है। जो आपका वक्त, वो वक्त को बदल देगा। पढ़ाई ही है ऐसा जो वक्त पे काम करता है, लेकिन और कोई भी दुनिया में कोई भी चीज़ ऐसी नहीं है जो कि वक्त पे काम करता हो, वक्त को अच्छा बनाता हो। सिर्फ एक एजुकेशन ही है जो आपके फ्यूचर को संवारेगा, आपके वक्त को वक्त के साथ आपको चलना सिखाएगा, वक्त को ये वैल्यू देता है। तो आपको सिर्फ पढ़ाई का नशा करना है और इन सभी चीज़ों का नशा नहीं करना है। तो आज के लेक्चर में बस इतना ही। Thank you so much for watching my video. अगर आपको इसके नोट्स चाहिए तो आप telegram channel पर जा करके नोट्स को ले सकते हो और नोट्स भी आपको बहुत शॉर्टकट में मिलते हैं लिखे हुए, जिससे आपको परेशानी ना हो और आपको बहुत अच्छे मार्क्स आए एग्जाम्स में। ठीक है, thank you so much for watching my video.